Hello friends, welcome to cook with passion. Friends, Makar Sankranti आने वाली है तो मैंने इस बार तिल और गुड़ के लड्डू बनाए हैं। उम्मीद करती हूँ आपको मेरी रेसिपी पसंद आएगी। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। तिल और गुड़ के लड्डू बनाने के लिए मैंने 250 ग्राम तिल लिए हैं 200 ग्राम गुड़ लिया है और एक चम्मच देसी घी लिया है। आप चाहें तो इसमें वनस्पति घी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। मैंने एक नॉन स्टिक पैन लिया है और इसमें हम तिल को डाल देंगे और तीन से चार मिनट के लिए इसे लो टू मीडियम फ्लेम पे ही तिल को हम भून लेंगे। हमें इसे लगातार चलाते रहना है चम्मच की हेल्प से ताकि तिल अच्छे से भून जाएँ। तिल बहुत जल्दी भून जाते हैं, इसलिए गैस की फ्लेम का ध्यान रखें। बहुत ज़्यादा हमें गैस को हाई फ्लेम पे नहीं रखना है, नहीं तो तिल है जो जल जाएँगे। तीन से चार मिनट होने के बाद जब तिल भून जाएँगे तो इसे हम एक दूसरे बॉल में ट्रांसफ़र कर लेंगे। तिल अच्छे से भुन गए हैं तो मैं इसे एक दूसरे बॉल में ट्रांसफ़र कर रही हूँ। अब इस सेम पैन में ही हम गुड़ की चाशनी बनाएँगे। तो यहाँ मैंने देसी घी लिया है एक चम्मच। जब घी अच्छे से मेल्ट हो जाएगा तो इसमें हम गुड़ डाल देंगे। मैंने यहाँ गुड़ को बारीक काट के रखा है ताकि जब गुड़ मेल्ट हो तो कोई परेशानी ना हो, क्योंकि गुड़ की जो बड़ी बड़ी डलियाँ रह जाती है वो जल्दी से मेल्ट नहीं होती है। इसलिए आप ध्यान रखें कि गुड़ को अच्छे से बारीक काट के ही मेल्ट करें। अब इसे गुड़ को भी हम दो से तीन मिनट के लिए लो फ्लेम पे मेल्ट करेंगे। इसमें हमें गैस की जो आंच है उसे बहुत ज़्यादा तेज़ नहीं रखना है, क्योंकि इसे गुड़ चिपकने लगेगा और चाशनी भी हार्ड हो जाएगी। और लगातार चलाते रहेंगे। जब गुड़ अच्छे से मेल्ट हो जाए तो इसमें मैंने तीन से चार छोटे चम्मच पानी डाला है। आप चाहें तो ना भी डालें, लेकिन तीन से चार चम्मच छोटा, छोटे चम्मच पानी डाल देंगे तो गुड़ अच्छे से मेल्ट हो जाएगा और अच्छे से मिक्स हो जाएगा। अब एक से दो मिनट तक फिर लगातार चलाते रहेंगे और गैस को यहाँ हमें लो फ्लेम पर ही रखना है। अब हम इसकी चाशनी को चेक कर लेते हैं। इसके लिए मैंने एक बाउल में पानी लिया है और इसकी चाशनी की दो से तीन ड्रॉप्स इसमें डाल के देखेंगे। अगर हमारी चाशनी बैठ रही है और फैल नहीं रही है तो हमारी जो गुड़ की चाशनी एकदम परफेक्ट है। ये देखिए फ्रेंड्स, ये एक जगह ठहर गई है तो यहाँ मैंने गैस को बंद कर दिया है। और जो हमारा तिल का जो मिश्रण है उसे भी मैं इसमें डाल दूँगी और अच्छे से इसको हम चम्मच से मिला लेंगे, क्योंकि गुड़ जैसे जैसे ठंडा होता जाएगा चाशनी हार्ड होती जाएगी, इसलिए इस प्रोसेस को जितना जल्दी हो जल्दी जल्दी करें।
अभी ये मिश्रण बहुत गर्म है तो अभी इसके laddu नहीं बनेंगे। दो से तीन मिनट के लिए इसको हम ठंडा होने के लिए रख देंगे, लेकिन इसे बहुत ज़्यादा ठंडा नहीं करना है। अब एक चम्मच से इसका अलग अलग थोड़ा सा पोर्शन लेंगे, जितने साइज़ के आपके laddu बनाने हैं आपको, और इस तरह से इसको फटाफट से इसकी छोटी छोटी बॉल बनाते जाएँगे और इसके laddu बांधते जाएँगे। इस काम के लिए आप अपने घर में दूसरे सदस्यों की भी हेल्प ले सकती हैं, क्योंकि जैसे जैसे मिश्रण ठंडा होता जाएगा इसके laddu नहीं बनेंगे, तो ये प्रोसेस हमें जल्दी जल्दी ही करनी पड़ेगी। इसी तरह से सेम प्रोसेस से दूसरी बार फिर से पोर्शन लूँगी थोड़ा सा और एक laddu फिर से बना लूँगी। बस इसी प्रोसेस से हमें सारे laddu बना के तैयार कर लेने हैं। ये laddu खाने में बहुत टेस्टी लगते हैं फ्रेंड्स, तो इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें। और इसी प्रोसेस से हम सारे laddu फटाफट बना लेंगे। और मैंने सारे laddu बना के तैयार कर लिए हैं। उम्मीद करती हूँ आपको मेरी रेसिपी पसंद आएगी। फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। मेरा वीडियो देखने के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद।